हाई फ्रेंट्स वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बारोट नंदिस ओल इन वन आज हम बात करने वाले हैं इंफा स्रक्चर से जुडी हुई कंपणी के बारे में कम्पनी का पूरा नाम है GR Info Projects ये कम्पनी इसका IPO साथ जुलाई को लाने वाली है तो हम इस IPO की पूरी डिटेल में बात करने वाले हैं तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं GR Info Projects एक एकिकरूत सडक GRIL, Engineering खरीद और निर्मान कम्पनी जिसके पास अनुबव है DC और बोट आदार के तहट सिविल निर्मान परियोधना का कार्य करता है लेकिन थर्मोप्लास्टिक सडक बनाने वाले पेट बिडली के खंबे April 2021 तक इसने 120 ज्यादा सडक निर्मान परियोधनाओं के सफलता पूर्वक काम किया है सडक के संकेत और दातू दुरगटना अवरोदों के निर्मान की गती वीडियो में भी विवित्ता लाता है और वर्तमान में चार बियोटी परियोधना परियोधनाय निर्मानादित है कमपनी के पास उदैपूर, गुहाटी और संडीला में भी तीन विनिर्मान सुविदाय है और अहमदाबाद गुजरात में एक फैबरिकेशन और गैलवेनाईजेशन का यूनिट है तो दोस्तों अभी तक आपने हमारी चैनल को सस्क्राइब नहीं किया हो अर्थात राज्यो और राष्टिय राज्यमार्ग पुलियो फ्लाइंग ओवरो हवाई अड्डो के रनवे सुरंगो आदी में शक्षम है मजबूत परियोधना, निस्पादन क्षमताय, मजबूत वित्ये प्रदाशन टेक रेकोर्ड, अनुबवी प्रमोटरों और प्रबंदकों की टीम है अब हम कंपनी के प्रमोटर की बारे में बात करते हैं तो विनोत कुमार अगरवाल, अजेंदर कुमार अगरवाल, पुर्शोतम अगरवाल और लोकेश बिल्डर्स प्राइवेट लिमेटेड कंपनी के प्रमोटर है अब हम कंपनी के फाइनांसियल बेगराउन के बारे में चेक कर लेते हैं प्रमोटर के टोटल एसेट, रेवन्यो और प्रॉफिट अफ्टर टेक्स की बात करे तो इसने आगरे मिलेनियम में दे रखे हैं साल 31 मार्थ 2019 की बात करे तो 7,166 मिलेन का प्रॉफिट हुआ था साल 31 मार्थ 2020 की बात करे तो 8,008 मिलेन का प्रॉफिट हुआ था साल 31 मार्ट 2021 की बात करे तो 9,532 मिलियन का प्रोफिट अभी तक हुआ है जी आर इंफा प्रोजेक्ट IPO की डिटेल्स की बात करे तो IPO ओपन होने वाला है 7 जुलाई 2021 को IPO क्लोज होने वाला है 9 जुलाई 2021 को बुक बिल्ट इश्यू IPO है इसकी face value 5 रुपे पर equity share है IPO की price band की बात करे तो 828 थे 837 रुपे पर share है market lot की बात करे तो 17 share है minimum order quantity share की बात करे तो 17 share है यहाँ पर इसकी listing BSC और NSC दोनों पर होने वाली है issue size की बात करे तो 963.88 करोड का ये issue होने वाला है offer fall sell की बात करे तो 963.88 करोड का होने वाला है अब हम इसकी time table की बात करते है 7 July को ये IPO open होने वाला है और 9 July को ये IPO close होने वाला है 14 तारिक को इसकी allotment date होने वाली है 15 तारिक को जिस किसी को share allot नहीं हुए होगे उसके bank account में पैसे company refund कर देगी 16 तारिक को जिस किसी को share allot हुए होगे उसको company उसके debate account में share जमा कर देगी IPO की listing 19 July को होने वाली है अब हम इसकी lot size के बारे में बात करते है तो minimum एक lot में 17 share है जिसकी amount है 14,219 रुपे maximum 14 lot में 238 share है जिसकी amount है 1,99,206 रुपे तो दोस्तों इसका grey market premium open हो चुका है और आतक का इसका grey market premium 290 से 300 रुपे तक चल रहा है तो दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो पे like, share और comment करना ना भूले बहुत बहुत धन्यवाद